ट्रेन से सफर करने वाले लोग जानते हैं कि इंडियन रेलवे भारत के ट्रांस्पोर्टेशन सिस्टम के दिल की धड़कन है एशिया का सबसे बड़ा ये नेटवर्क हर रोज लाखो करोडो लोगों को सटीक समय पर उनकी डेस्टिनेशन पर पहुँचाता है जरूर आपने भी कई बार इस ट्रेन के सफर का मज़ा लिया होगा लेकिन क्या कभी आपको ये खयाल भी आया कि बड़े जोर शोर से पट्री पर दोड़ती ये ट्रेन बंती कैसे है इसके सबी पार्ट्स को आकर असेंबल कैसे किया जाता है कोच, रेल वील और इंजिन को अलग-अलग तयार करके आखिर साथ में कैसे लगा के पूरी ट्रेन तयार करती जाती है ट्रेन में मजबूत पहियों की एक बड़ी जिम्मेदारी होती है रोज रफतार से दोड़ने के लिए इनका परफेक्टली काम करना जरूरी होता है इसलिए इसे बनाने की प्रोसेस भी आसान नहीं होती है ट्रेन के पहिये को बनाने के लिए सबसे पहले रॉट को बनाया जाता है इसके लिए सबसे पहले उन्हें blade से छोटे छोटे टुकडों में काटा जाता है फिर इन्हें magnets की मदद से move करके conduction में रखा जाता है conduction के अंदर rod 15 मिनिट में गर्म हो जाती है जिसके बाद उन्हें conveyor belt की मदद से move करके दूसरी conduction machine में रखा जाता है ऐसा rod के temperature को बढ़ाने के लिए किया जाता है ताकि इन्हें perfect shape और size दी जा सके इस प्रक्रिया के बाद rod को बाहर निकाल कर एक arm में रखा जाता है जहां एक भारी भरकम press rod को आकार देने का काम करती है लगातार दो बार press करने से rod पहिये की perfect shape में आ जाते है खेर अभी काम खत्म नहीं होता क्योंकि आगे roller press की मदद से पहियों को press किया जाता है ताकि वो पट्री पर चलते हुए अपने grip बना कर दोड़ सके पहिये को एक shape देने के बाद बारी होती है उसके बीच के हिस्से को काटने की इसके लिए पहियों को दूसरी rolling press machine पर रख दिया जाता है और उसके बीच के हिस्से को काट दिया जाता है इसके बाद पहियों की लंबाई को नाप कर उन्हें पानी में ठंडा होने के लिए छोड़ दिया जाता है पहियों के normal temperature पर आते ही उन्हें एक perfect dimension में लाने के लिए उनकी rim और edges पर काम किया जाता है machinery की मदद से जब पहिये सटीक आकार में आ जाते है तब इन्हें टेस्ट किया जाता है अगर टेस्टिंग में पहियों का आकार और quality अच्छी होती है तो उन्हें तयार करके train के साथ assemble करने के लिए अगली factory में भेज दिया जाता है coach train का वो हिस्सा होता है जिसमें बैट कर आप अकसर travel करते है लेकिन ये सवाल कभी किसी के जहन में नहीं आता कि आखिर इन्हें तयार कैसे किया जाता है बहुत कम लोग जानते है कि train के डिब्बे को stainless steel से बनाया जाता है जबकि इसके interior हिस्से को बनाने में aluminium का इस्तिमाल होता है दरसल coach को बनाने के लिए बड़ी-बड़ी sheets को जोडा जाता है इस काम में manpower भी काफी लगती है सबसे पहले डब्बो के सभी हिस्सों को अलग-अलग तयार किया जाता है जब इसकी एक बोड़ी तयार हो जाती है तो उन्हें साथ में assemble किया जाता है भारत में railway coaches बनाने का काम 1955 से पेरामबूर चेन्नाई के integral coach factory में होता है यहां rail डब्बो की manufacturing के हर हिस्से पर काम होता है इनके model से लेकर body assembly और testing का पूरा खयाल रखा जाता है जब coach की body तयार होती है तो इसे painting के लिए भेज दिया जाता है बता दे कि इस दोरान train के डब्बो में windows और body भी fit की जाती है अब बारी आती है train के सबी हिस्सों को assemble करने की इसके लिए spring लगा कर एक बड़े platform को तयार किया जाता है जिसमें उपर train का धांचा होता है और नीचे पहियों को set किया जाता है ध्यान रहे train के model के हिसाब से पहियों को चुना जाता है पहिये लगाने के बाद इसमें cables के सारे काम को अंजाम दिया जाता है साथ ही इसके interior को भी जोडा जाता है seat से लेकर toilet, cabin और air conditioning की सारी equipment को लगाया जाता है आपने देखा होगा कि train कई functions और software's पर काम करती है उन सभी software's को भी train में assemble किया जाता है इस काम में manpower का काफी इस्तिमाल होता है train को assemble करने के बाद उसे finishing दी जाती है interior को चमकाने से लेकर बाहर की body को भी perfect बनाया जाता है और इसके बाद बारी आती है testing की आपको बता दे कि सबसे पहले train में लगाये गए static functions को टेस्ट किया जाता है साथ ही साथ low speed में इसके dynamic test को भी conduct किया जाता है computer के जरिये भी train के सबी equipment को cross check किया जाता है ताकि गलती की कोई गुन्जाइश ना रहे factories में train को assemble करने की ये प्रक्रिया जानने के बाद आप ये तो समझी गए होंगे कि एक सफल और जिम्मेदार transportation system को बनाना आसान नहीं है train के manufacturing की ये प्रक्रिया आपको कैसी लगी हमें comment section में जरूर बताए हम फिर हाजर होंगे कुछ नए रोमांचिक topic के साथ तब तक के लिए आप इस वीडियो को like, comment और share करना ना भूले और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को subscribe नहीं किया है तो चल्द कर ले ताकि हमारी सारी वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंच सके